हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। तो आप भी मेरी तरह अपने बच्चे का टिफ़िन बनाती हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। तो आप मेरी वीडियो में फुल बनी रहिएगा, बहुत झटपट बनने वाला ये टिफ़िन है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने तीन उबले हुए आलू ले लिए हैं और अगर आप सुबह में लेट उठती हैं तो रात को ही आलू को उबाल कर रख दें और सुबह में ये इस तरह से बना लें। अब यहाँ पर क्या करना है ना, एक पाउच मैंने chilli flakes का ऐड किया है और एक पाउच oregano seasoning ऐड किया है और यहाँ पर टेस्ट अकॉर्डिंग नमक ऐड कर देंगे। वन फोर टी स्पून मैंने यहाँ पर चाट मसाला ऐड किया था। अब उसके बाद यहाँ पर मैंने डेढ़ बड़ी चम्मच के करीब Corn flour ऐड किया है, ठीक है। अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। अगर आपके पास Corn flour नहीं है तो आप यहाँ पर चावल का आटा भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी ये बहुत अच्छा बनेगा। तो इसको अच्छे से एक डो की तरह गूँथ लेंगे, अच्छे से मिक्स करके इस तरह से बॉल बना के रख देंगे। अब यहाँ पर मैंने छोटा सा मिक्सी जार लिया है, उसमें हम Corn flakes ऐड करेंगे। तो यहाँ इसको पीसना है, तो अगर आपके पास ये Corn flakes भी नहीं है तो आप यहाँ पे चावल का आटा भी ले सकते हैं। तो इस तरीके से फिर उसके बाद मैंने एक बोल और लिया है, तो टू टेबल स्पून मैंने यहाँ पर आटा लिया है गेहूं का। इसका एक छो मतलब घोल तैयार करना है Bolls की कोटिंग के लिए। तो यहाँ पर ना थोड़ा सा मैंने इसमें दो पिंच के करीब नमक ऐड किया है, उसे ऐड कर देंगे और एक पतला सा घोल तैयार कर लेंगे। अब उसके बाद छोटी-छोटी हम Bolls बना लेते हैं। तो सबकी हम छोटी-छोटी Bolls बनाएंगे, एकदम छोटी-छोटी। तो इस तरीके से, तो इसे हमें क्या करना है, टिफ़िन में रखने में आसानी हो जाएगी और ढेर सारी Bolls भी बन जाएंगी, बच्चा भी आसानी से खा सकता है। तो अब हमें क्या करना है, एक मतलब गैस जलानी है, गैस पर रखना है पैन। तो यहाँ पर मैं तीन बड़ी चम्मच Desi Ghee ऐड कर रही हूँ। Desi Ghee में इसे बनाऊँगी, ऑयल नहीं यूज़ करूँगी क्योंकि बच्चे के लिए और भी ज़्यादा से ज़्यादा हेल्दी रहेगा। तो अब उसके बाद इस जो मैंने एक घोल तैयार किया था उसमें मैंने एक table spoon rice flour add किया है, यानी कि चावल का आटा। तो इससे और भी ज़्यादा क्रिस्पी बन जाता है, ये बहुत देर तक क्रिस्पी रहेगा। तो इस तरीके से ये डिप करेंगे, सारी Bolls को हमें इस तरह से डाल देना है। और आप यकीन नहीं करेंगे, ये मैंने पंद्रह मिनट में वीडियो बनाकर और उसके बाद ये टिफ़िन तैयार कर दिया था। सोच सकते हैं, मैं तो शूट कर रही हूँ तो मैंने फिफ्टीन मिनट्स लगाए थे इसे बनाने में, लेकिन आप बिना वीडियो शूट किए बनाएंगे तो मुझे नहीं लगता है कि आप इतना टाइम लगा पाएंगे। तो बहुत इजी है, बहुत सिंपल है। अब इस इस तरीके से ये कोटिंग कर दी है। तो अब हम चलते हैं पैन की तरफ। जो Desi Ghee हमने डाला था तो ये गर्म हो चुका है, तो इसमें सारी Bolls को हम ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर मैं Fruits का टिफ़िन भी लगा दे रही हूँ। तो यहाँ पर अपने बच्चे के मनपसंद का फ्रूट रख दें टिफ़िन में और इस तरह से ये Bolls भी हो चुकी हैं। तो अल्टा पल्टी करते हुए इन्हें अच्छे से सेक लेंगे।
और ये बच्चों को बहुत पसंद आता है। इस तरह से अगर बना के दिया जाए ना तो पूरा टिफ़िन फिनिश होकर आता है। तो इस तरीके से ज़रूर से बनाएं, बहुत सिंपल है, बहुत इजी है, बहुत जल्दी बन जाता है। तो क्विक बनने वाली रेसिपी है ये। तो आपको कैसी लगी ये रेसिपी? अगर अच्छी लगी हो तो ज़रूर से लाइक कर दीजिएगा मेरी इस वीडियो को।
और बच्चों के टिफ़िन की और भी वीडियोस मेरे चैनल पर अपलोडेड हैं, आप वहां से देख सकते हैं। तो अपना ध्यान रखें, ख्याल रखें। Tata, bye bye.